मुझे छोड़ दो, मुझे जाने दो, मेरे बच्चे मेरा इंतजार कर रहे होंगे, मुझे जाने दो। छोड़ देंगे, लेकिन तुम अच्छे से जानती हो कि हमने तुम्हें क्यों कैद किया है। तुम हमें शेरा को दे दो और हमसे आज़ादी ले लो। नहीं, तुम उसे भी अपने ही जैसा बना दोगे। मैं अपनी जीती जिंदगी अपने बेटों को तुम्हारे हवाले नहीं करूंगी। मेरा शेरा मेरा गुरूर है, वो तुम्हें कभी नहीं मिल सकता। तो तुम्हारा गुरूर ही तो तोड़ना है, मुझे शेरा चाहिए। मेरा गुरूर तुम आज तक नहीं तोड़ पाए, फिर अब तो क्या ही तोड़ोगे। मैं तुम जैसे आवारा से नहीं डरती, कर लो तुम्हें जो भी करना है, लेकिन मैं अपना बेटा तुम्हें नहीं दूंगी। शायद तुम भूल रही हो मैं तुम्हारे साथ क्या कर सकता हूँ। वो मेरा भी बेटा है, तुम अकेली उसकी मालिक नहीं हो। और जब क्या था जब तुम हमें छोड़कर आ गई थी, अब बेटे वाले बनते हो। जब मैंने अपने बेटों को कैसे कैसे करके पाला, तुम कुछ नहीं जानते हो, और आज तुम्हें बेटा चाहिए। इधर शेरनी बगदीरा से बहस करने में लगी थी और उधर शेरनी के दोनों बेटे अपनी माँ की वजह से बहुत परेशान थे। शेरा भाई, माँ कल से गायब है, वो अब तक क्यों नहीं लौटी? पता नहीं यार, ये तो मुझे भी नहीं समझ आ रहा है। तुम ठहरो, मैं अभी जाकर जंगल में पता करके आता हूँ। अब शेरा अपनी माँ को तलाश करने जंगल में जाता है और वह अपनी माँ के बारे में जंगल में पूछताछ करता है। तभी एक गाय उसके पास भागते भागते आती है और वह बोलती है, शेरा बेटा, अपनी माँ को बचा लो, वो बगदीरा वरना उसे मार डालेगा। कौन बगदीरा और उसने मेरी माँ को क्यों कैद किया है? ये तो तुम्हें तुम्हारी माँ ही बता सकती है, लेकिन अभी तुम्हारे लिए अपनी माँ को बचाना जरूरी है, वरना वो बहुत जालिम है बेटा। लेकिन गाय आंटी, वो बगदीरा है कौन और वो कहाँ पर रहता है? मुझे उसके ठिकाने का पता बताओ। वो यमुना नदी के उस पार जो जंगल का आधा हिस्सा है, ठीक वहीं उसने रानी शेरनी को कैद किया हुआ है। जाओ जल्दी और अपनी माँ को बचा लो। अब शेरा जल्दी से उस नदी की ओर दौड़ता है और कुछ देर बाद वो वहां पहुंच भी जाता है, लेकिन तब तक बगदीरा उसकी माँ को मार मार कर जख्मी कर चुका था। अब शेरनी बिल्कुल खून से लथपथ हो चुकी थी। रुक जाओ बगदीरा, अब अगर तुमने एक कदम भी आगे बढ़ाया तो मैं तुम्हारे इस पूरे इलाके को शमशान में बदल दूंगा।
बेटा, तुम यहाँ से भाग जाओ, चले जाओ यहाँ से। माँ, मैं आपको लिए बिना यहाँ से नहीं जाऊंगा। और तुम, तुम चाहते क्या हो मेरी माँ से? बेटा, तुम इससे बहस ना करो और चलो यहाँ से। माँ, हम इसे ऐसे नहीं छोड़ सकते। ये कल आपके साथ कुछ और करेगा। मैं इन सबको अभी बताता हूँ। नहीं बेटा, अब मैंने तुम्हें मना कर दिया तो कर दिया। तुम अभी मेरे साथ चलो, चलो यहाँ से। शेरनी के ऐसे फोर्स करने पर शेरा अपनी माँ को लेकर चुपचाप वहां से आ जाता है। लेकिन शेरा को एक बात खाई जा रही थी कि आखिर ऐसा क्या था जो उसकी माँ ने इतनी मार खाने के बाद भी उस बगदीरा को बचाया। कुछ देर बाद वो दोनों अपनी गुफा में वापस आते हैं और शेरा अपनी माँ का इलाज करवाता है, लेकिन वो मन ही मन बहुत परेशान था। अगली सुबह होती है और शेरा अपनी माँ से बोलता है, माँ, कौन था वो शेर? क्या आप उसे जानती हो? शेरनी शेरा के ये सब पूछने के बाद भी चुप रहती है और वो कुछ भी नहीं बोलती है। माँ, मैं आपसे कुछ पूछ रहा हूँ, आखिर कौन था वो शेर? आप मुझे कुछ बताती क्यों नहीं? और गाय आंटी ने भी मुझे कुछ नहीं बताया। उन्होंने भी मुझसे बोला था कि असल बात आप मुझे बताएंगी, फिर आप चुप क्यों हैं? बताएं माँ, आखिर क्या बात है? क्या बताऊं मैं तुम्हें, मुझे तो बताते हुए भी शर्म आती है। वो तुम्हारा बाप है और वो तुम्हें मुझसे छीनना चाहता है। सुन लिया या फिर कुछ और बताऊं? क्या मेरे पिता? लेकिन आज तक तो आपने उनके बारे में हमें कुछ नहीं बताया। क्या बताती मैं उस जालिम के बारे में, जब उसके बारे में कुछ बताने के लिए था ही नहीं। आज तक जब से मेरी उससे शादी हुई थी उसने मुझ पर जुल्म ही किए। आज से 20 साल पहले जब मैं माँ बनने वाली थी, उस रात उसने मुझे बहुत मारा था और मुझे अधमरा करके छोड़ गया था और जाकर दूसरे जंगल की शेरनी से दौलत के लालच में आकर दूसरी शादी कर ली थी। उसी रात मैंने तुम दोनों को जन्म दिया था। वो तो मेरी और तुम्हारी जिंदगी थी जो हम बच गए, वरना उस रात कुछ भी हो सकता था। मैं बहुत ज़्यादा जख्मी हो गई थी, लेकिन उसने पलटकर कभी मेरी और तुम्हारी तरफ नहीं देखा था। अब उसे पता चला है शेरा बहुत ताकतवर है और वो बहुत बहादुर भी है, तो वो अब तुम्हें मुझसे छीनना चाहता है। इसीलिए उसने मुझे अपने सिपाहियों के साथ मिलकर कैद कर लिया था और मुझे मारने की धमकी भी दी है। अगर मैंने तुम्हें उससे नहीं दिया तो वो मुझे मार डालेगा बेटा। और माँ, जब बाबा ने शादी कर ली थी तो फिर उसका क्या हुआ? वो कहाँ गई?
उसे भी बगदीरा ने एक दिन धोखे से मार दिया था और उसके पूरे राज्य पर अपना कब्जा जमा लिया था। उसने पैसे के लालच में आकर ये सब किया था। उसे सिर्फ पैसा चाहिए, रिश्ते उसके लिए कोई मायने नहीं रखते हैं। जहाँ से उसको फायदा मिलता है वो वहीं जाता है। बेटा। माँ, आप मुझे एक बार इजाजत दे दे, मैं उसे ऐसा सबक सिखाऊंगा वो हमेशा याद रखेगा। कुछ तो करना ही पड़ेगा, तुम अकेला उसका कुछ नहीं बिगाड़ सकते। वो बहुत खतरनाक है और उसके पास इतने ज्यादा सिपाही भी है। मैं अकेला कहाँ हूँ, मेरे साथ सूर्या है ना। हम दोनों भाई मिलकर अब उसे उसी की तरह हराएंगे। बस इस सब में आपको हमारा साथ देना होगा माँ। अब वो दोनों भाई मिलकर बगदीरा के पास जाते हैं और वहां जाकर शेरा बोलता है, पिताजी, आपने बोला था कि मैं आपके पास आ जाऊं। देखिए आज हम दोनों भाई आपके पास आ गए। हम अपनी माँ को छोड़ आए हैं पिताजी। तुमने बहुत अच्छा किया, वो तो तुम्हारे काबिल थी ही नहीं। आज से तुम मेरे साथ रहोगे और मेरे वारिस बनोगे। देखा शेरनी तुमने, चाहे तुमने कितनी भी मेहनत कर ली ने पालने के लिए, लेकिन जब इन्हें पता चला कि इनके पिता के पास इतनी दौलत है तो ये तुम्हें छोड़कर मेरे पास ही आ गए। हा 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 हा। दौलत सब कुछ ले आती है, दौलत के बिना कुछ भी नहीं मिलता है। sher अपने घमंड में चूर था और वो एक एक करके अपने बेटों को अपने सारे राज बताए जा रहा था। एक दिन सुबह सुबह बगदीरा अपने बेटे से बोलता है, बेटा, मैं चाहता हूँ कि तुम काली पहाड़ी के पीछे वाली गुफा से कुछ पैसे लेकर आओ, मुझे कुछ जरूरी काम है। ऐसा बोलकर बगदीरा अपने बेटे शेरा को चाबी देता है और शेरा और सूर्या दोनों भाई उस चाबी को लेकर पहाड़ी की ओर निकलते हैं और वहां पहुंचकर वो दोनों भाई मिलकर उसके सारे खजाने में आग लगा देते हैं और वापस भागते हुए बगदीरा के पास आते हैं। पिताजी, पिताजी, ना जाने किसने खजाने की गुफा में आग लगा दी है और वहां सारा खजाना जलकर राख हो गया है। पिताजी। क्या ये तुम क्या बोल रहे हो? जब तक बगदीरा भागते हुए वहां पहुंचता है, वहां पर सारा खजाना जलकर राख बन चुका होता है। sher अब बहुत परेशान हो जाता है और वह अपने बेटों से बोलता है, बेटा, मेरी आधी से ज्यादा कमाई हुई दौलत जलकर राख हो गई, अब मैं क्या करूं? अब बगदीरा बहुत परेशान होकर गुफा में पहुंचता है और अपने खजाने के जल जाने की वजह से बीमार पड़ जाता है। पिताजी, आप परेशान क्यों होते हैं? एक खजाना ही तो था, वो तो हम कभी भी कमा सकते हैं, लेकिन आपकी जिंदगी हमें उससे ज्यादा प्यारी है, आप जाने दो। दिन बीतने के साथ अब बगदीरा अपना गम भी भूलता जाता है और एक रात वह बोलता है, बेटा, सुबह ये खजाना जाकर टब्बर वाली गुफा में रखाना। मुझे अब तुम दोनों पर ही विश्वास है और अब किसी पर भी मेरा विश्वास नहीं रहा। sher ये कहकर सो जाता है और वह दोनों भाई टब्बर वाली गुफा को सुबह होने से पहले पहले खाली कर देते हैं और सारा खजाना वहां से दूसरी गुफा में रखकर वापस आते हैं। सुबह होने पर वो दोनों भाई जब वो खजाने से भरे बक्से लेकर चलते हैं तो बगदीरा sher बोलता है, रुको बेटा, मैं भी तुम्हारे साथ चलता हूँ, ना जाने रास्ते में क्या हो जाए, तुम अकेले कुछ नहीं कर पाओगे। अब बगदीरा भी अपने बेटों के साथ जाता है, लेकिन वो खजाना तो उन्होंने रात को ही वहां से गायब कर दिया था। जैसे ही बगदीरा गुफा को खोलता है, वो गुफा को बिल्कुल खाली पाता है। ये क्या हुआ? ये खजाना, ये सब कहाँ गया? मैं तो बर्बाद हो गया, मैं तो लुट गया, अब तो मेरे पास कुछ भी नहीं बचा। क्या करूं मैं, कहाँ जाऊं? पिताजी आप फिक्र ना करें, हम हैं ना आपके साथ, हम आपको इससे भी ज्यादा खजाना कमा कर देंगे, बस आप परेशान ना हो। मैं कैसे परेशान ना हूँ? मैंने इस खजाने के लिए अपने रिश्ते कुर्बान कर दिए और आज मैं बिल्कुल खाली हाथ खड़ा हूँ। पिताजी तभी तो कहते हैं कि रिश्ते बेमोल होते हैं और दौलत कभी भी कमा सकते हैं, लेकिन रिश्ते अगर एक बार टूट जाए तो वापस नहीं आते हैं। और हम यही सब आपको बताने के लिए आपके पास आए थे और अब हम भी चलते हैं। और कहाँ जा रहे हो तुम बेटा? तुम तो मेरा साथ ना छोड़ो, मैं तो बर्बाद हो गया, मुझे अकेला छोड़कर मत जाओ। मैं तुम्हारी माँ से भी माफी मांग लूंगा, लेकिन मुझे छोड़कर मत जाओ। अब बगदीरा sher अपने बेटों के पीछे पीछे दौड़ता हुआ आता है और वह शेरनी के पास आकर उससे माफी मांगता है। मुझे माफ कर दो शेरनी, अब मेरे पास कुछ भी नहीं बचा, मैं तो बर्बाद हो गया। और जब मुझे छोड़कर गए थे तब क्या था, दौलत किसी की नहीं होती, आज है कल नहीं है, लेकिन रिश्ते हमेशा साथ रहते हैं। मुझे अब सब समझ आ गया है, मुझे माफ कर दो। आज के बाद मैं कुछ भी ऐसा नहीं करूंगा जिससे मेरे परिवार को कोई परेशानी हो। एक बार मुझे माफ कर दो। अब शेरनी sher को माफ कर देती है और बोलती है, तुम्हारा खजाना कहीं नहीं गया, वो सब मेरे पास है। ये सब मैंने तुम्हें एहसास दिलाने के लिए ये सब मैंने तुम्हें एहसास दिलाने के लिए किया था। उस दिन वहां आग भी मैंने ही लगवाई थी, लेकिन वहां से तुम्हारा सारा खजाना निकाल लिया था। तुम्हारा खजाना मेरे पास सुरक्षित है। ये सब सुनकर sher बहुत खुश होता है और अब sher बिल्कुल साफ मन से अपने परिवार के साथ खुशी-खुशी रहने लगता है और ये कहानी यहीं पर खत्म हो जाती है।
इस कहानी
आज मेरे पास इतनी ताकत है कि मैं किसी भी बड़े दुश्मन से लड़ने के लिए तैयार हूँ। अब मुझे कोई नहीं हरा सकता। अब की बार जीत हमारी ही होगी।
देवदास यूँ अपनी ताकत में चूर होकर जंगल की ओर बढ़ रहा था। रात भी अंधेरी थी, हर तरफ सन्नाटा पसरा हुआ था। तभी देवदास की नजर कुछ सिपाहियों पर पड़ती है।
वो देखो, उस कांचा के सिपाही, खत्म करो इन सबको।
ये सुनकर देवदास के सिपाही कांचा के सिपाहियों की ओर दौड़ते हैं और वहां जाकर उन सभी को खत्म कर देते हैं।
अब हमें कोई नहीं रोक सकता है, जीत तो हमारी ही होगी। मैं उसे पहले ही खत्म कर दूंगा जिससे वो मुकाबला ही ना कर सके। महाराज, वो देखो कांचा के सिपाही, एक और झुंड उधर भी है। आखिर इसकी कितनी सेना है? अभी तो हमने इतने सिपाहियों को मार दिया, अभी और भी सिपाही बाकी है। वो देखो सामने कितने ज्यादा सिपाही हैं। चलो सिपाहियों, इन्हें भी खत्म करते हैं और अपने मकसद को सच करते हैं।
अब देवदास के सिपाही और खुद देवदास भी उन सभी की ओर दौड़ते हैं, लेकिन कांचा के सिपाही तादाद में उनसे ज्यादा थे और वो उन्हें मार मार कर वहां से भगा देते हैं।
हो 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 हो, ये आया था मुझसे मुकाबला करने, लेकिन ये शायद नहीं जानता था कि अच्छाई में बहुत ताकत होती है और बुराई ऐसे ही दुम दबाकर भाग जाती है।
दरअसल कल एक ऐसा मुकाबला होने वाला था जो कि आज तक इस जंगल में नहीं हुआ था। वैसे तो आए साल जंगल में मुकाबले होते रहते थे और जो भी मुकाबले में जीता था वो कांचा sher का सिपाही बनता था और कांचा sher के साथ मिलकर जंगल की देखभाल किया करता था। लेकिन कल जो मुकाबला होने वाला था वो राजगद्दी के लिए होने वाला था और जो भी उस मुकाबले में जीत हासिल करता है वही आने वाले समय में जंगल का वजीर आजम चुना जाएगा और पूरे जंगल में उसकी ही हुक्म परस्ती चलेगी। इसीलिए आज देवदास अपने सिपाहियों को लेकर कांचा को मारकर जख्मी करने के लिए आया था, जिससे वह सुबह होने वाले मुकाबले को अच्छे से ना लड़ सके और देवदास उस मुकाबले को जीतकर जंगल पर राज कर सके।
ये सब इतना आसान नहीं है देवदास, मैं पहले ही तुम्हारे इरादों से वाकिफ था। मैं जानता हूँ कि तुम कितनी घटिया सोच रखते हो, इसीलिए मैंने अपने सिपाहियों को पूरी रात जागते हुए रखा था। तुम चाहे कुछ भी कर लो, कल जीत तो मेरी ही होगी, ना कि तुम्हारी। मैं तुम्हें अपना सजाया हुआ जंगल इतनी आसानी से हासिल नहीं करने दूंगा। चलो सिपाहियों, कल के मुकाबले की तैयारी करते हैं।
कुछ ही देर में सुबह होती है और जंगल में जानवरों की भीड़ बढ़ने लगती है। सभी जानवर मुकाबला देखने के लिए मरे जा रहे थे और सभी को इंतजार था कांचा sher की जीत का। उधर देवदास एक बड़ी चाल खेलता है और वह अपने दो सबसे खतरनाक सिपाहियों को एक rangeen sher की खाल पहना देता है और उन्हें अपने साथ लेकर अखाड़े में पहुंचता है। वहां पर कांचा sher देवदास का बड़ी बेसब्री से इंतजार कर रहा था। जंग शुरू होती है और देवदास अपने आप जंग ना करके उन बहरूपी शेरों को अखाड़े में उतारता है।
ये क्या देवदास, तुम तो डर गए। अपने आप मैदान में ना उतरकर इस पिद्दी से sher को मैदान में उतारा है। चलो कोई बात नहीं, मुझे तो तुमसे भी जीतना था और मैं इससे भी जीत जाऊंगा।
कांचा sher उसकी चाल से अनजान था, इसीलिए वह पुरसुकून भी था। भालू ड्रम बजाता है और जंग शुरू होती है। जैसे ही उन दोनों शेरों की झपट कांचा sher पर पड़ती है, कांचा sher को कुछ अलग महसूस होता है और वो लड़ते लड़ते सोचता है,
अरे मुझे तो दाल में कुछ काला लग रहा है। एक अकेला sher तो इतना ताकतवर नहीं हो सकता है और इसके शरीर के हिसाब से तो ये वजन में भी मुझे कुछ ज्यादा लग रहा है। मैं अभी देखता हूँ।
अब कांचा sher दिमाग लगाता है और वह उन बहरूपी शेरों के शरीर पर हमला न करके उनकी खाल पर हमला करता है। कांचा sher के हमला करते साथ ही वो खाल फटकर नीचे गिर जाती है और उसके अंदर से दो sher बाहर निकल कर आते हैं।
ये सब क्या है देवदास, मुझे पहले से ही शक था कि तुम कुछ ना कुछ ऐसा ही करोगे। आखिर आदत से मजबूर हो, इसीलिए मैं भी सतर्क था। तुमने दिखा दी ना अपनी औकात।
दरअसल आज से करीब पाँच साल पहले भी देवदास ने यही सब किया था। तब कांचा sher उसके इरादों से अनजान था। पाँच साल पहले देवदास ने अपने पैरों में कीले पहन ली थी और जब उसने कांचा पर हमला किया था तो कांचा खून से लथपथ होकर जमीन पर गिर गया था। तब जंगल के सभी जानवरों ने मिलकर वो जंग लड़ने से इनकार कर दिया था और कांचा को फिर से पाँच साल के लिए जंगल की राजगद्दी भी मिल गई थी। इस बीच देवदास ने बहुत से ऐसे खेल खेले जिससे वह जंगल के जानवरों का विश्वास जीत सके, लेकिन वो पाँच साल बीत जाने पर भी जंगल के जानवरों का विश्वास नहीं जीत पाता है और आज पाँच साल बाद वो फिर से यही सब करता है। अब जंगल के सभी जानवर और खुद कांचा sher मिलकर देवदास को सजा सुनाते हैं।
और अगली सुबह होने से पहले पहले वह सभी देवदास को मारकर उसकी लाश जंगल के बीचों बीच लटका देते हैं, जिससे आगे आने वाले जानवरों को भी सीख मिल सके कि बुराई करने का अंत हमेशा बुरा ही होता है। इस जालिम का यही हशर होना था। इसने बहुत जुल्म किए हैं और जुल्म करने का अंजाम हमेशा बुरा ही होता है। अब जंगल में शांति बन जाती है और कांचा बाग को फिर से जंगल की राजगद्दी मिल जाती है। आखिर मैं क्या करूं? अगर मैंने एक बेटी को जन्म दे दिया तो काली sher तो उसे मार ही डालेगा। उसने तो मुझे पहले ही इसके लिए चेतावनी दी है कि अगर मैंने बेटी को जन्म दिया तो वह उसे जिंदा नहीं छोड़ेगा। आखिर काली sher को लड़कियों से इतनी नफरत क्यों है? वो लड़कियों से इतनी नफरत क्यों करता है? क्योंकि उसे बेटा चाहिए। ना जाने उसे क्यों बेटियों से इतनी नफरत है। मेरी तो ईश्वर से यही प्रार्थना है कि मुझे बेटी ना दे, वरना वो काली इतना जालिम है, वो उसे मार ही डालेगा। शेरनी बहन, बेटी तो नसीब वालों को मिलती है। ईश्वर हर किसी को बेटी नहीं देता। अगर बेटी नहीं होगी तो माँ किसे बनाओगे और बहू कहाँ से लाओगे और बहन किसे बनाओगे? बागिन बहन, ये बात मुझे समझ आती है, लेकिन काली उसे ये बात नहीं समझ आती। वो तो बेटे की ख्वाहिश में अंधा हुआ जा रहा है, उसे सिर्फ बेटा चाहिए। शेरनी जल्द ही माँ बनने वाली थी, लेकिन उसका पति काली उसे बहुत टॉर्चर करता था। उसे बेटा चाहिए था, इसीलिए शेरनी हमेशा डरी रहती थी कि कहीं अगर उसने बेटी को जन्म दे दिया तो वो उसे मार ही ना डाले। ऐसे ही दिन बीतते हैं और एक रात शेरनी की तबीयत खराब होती है और शेरनी एक नन्ही बेटी को जन्म देती है। काली sher ये सब देखकर बहुत गुस्से में आ जाता है और वह शेरनी के होश में आने से पहले ही उस नन्ही जान को लेकर दूर पहाड़ों के बीच एक नदी में फेंककर वापस चला आता है। सुबह होने पर जब शेरनी को होश आता है तो वह अपने बच्चे को अपने पास ना देखकर बहुत परेशान हो जाती है। मेरा बच्चा, मेरा बच्चा कहाँ है?
तुमने एक बेटी को जन्म दिया था और तुम अच्छे से जानती हो मैं बेटी के साथ क्या करने वाला था, और मैं वही कर आया हूँ उसके साथ।
नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। तुम इतने जालिम नहीं हो सकते। मैं क्या करूं? कहाँ से लाऊं अपनी बेटी को?
ये सब बोलते हुए शेरनी फिर से जमीन पर गिर जाती है और बेहोश हो जाती है। लेकिन काली को अपने किए पर जरा भी पछतावा नहीं होता है।
मैंने कुछ गलत नहीं किया, मुझे सिर्फ बेटा चाहिए। मुझे अपनी नस्ल को आगे बढ़ाना है, ना कि खत्म करना है। और ये काम सिर्फ मेरा बेटा ही कर सकता है। उससे मुझे ताकत मिलेगी और बेटी से मुझे क्या मिलेगा? उससे तो मुझे कुछ भी नहीं मिलेगा और मुझे उसे कर करके खिलाना ही पड़ेगा।
उधर भालू मछुआरा जब उस नदी से मछलियां पकड़ने के लिए आता है तो उसे अपनी नाव के नीचे कुछ महसूस होता है और जब वह पानी में जाकर देखता है तो वहाँ वही शेरनी पड़ी हुई थी जिसे काली sher उस नदी में फेंक कर गया था। भालू मछुआरा जल्दी से उस नन्ही शेरनी को बाहर निकालता है और बोलता है,
अरे अभी इसकी सांसें चल रही है, इतना जालिम कौन हो सकता है जिसने इस छोटी सी नन्ही जान पर भी तरस नहीं खाया। मुझे जल्दी से इसका इलाज कराना होगा और इसे एक नई जिंदगी देनी होगी।
और उसका इलाज करता है। दो तीन दिन बीतने के बाद वो बच्ची बिल्कुल ठीक हो जाती है और भालू उस बच्ची का नाम गुनगुन रखता है और भालू जहाँ भी जाता है गुनगुन को अपने साथ लेकर जाता है। भालू और गुनगुन एक दूसरे के आदी हो गए थे और भालू गुनगुन को ऐसे ही बहुत प्यार से पालता है। उधर शेरनी अपनी बेटी के लिए बहुत परेशान थी। वो कैसे भी करके अपनी बेटी का पता लगाना चाहती थी, लेकिन पूरे जंगल में ढूंढने के बाद भी शेरनी अपनी बेटी का कोई पता नहीं लगा पाती है। दिन बीतने के साथ शेरनी की परेशानियां और भी बढ़ती ही जाती हैं और उधर गुनगुन अब बड़ी हो जाती है, लेकिन उसे अपने माँ बाबा का कुछ भी पता नहीं था। वो भालू को ही अपना सब कुछ मानती थी। एक दिन सुमित्रा शेरनी काली sher से अपनी बेटी के बारे में पूछने की कोशिश करती है। तुम या तो मुझे सच सच बता दो कि तुमने मेरी बेटी को कहाँ छोड़ा था और उसके साथ क्या किया था, वरना भगवान भी तुम्हें माफ नहीं करेगा।
मैंने तुम्हें पहले ही बोला था कि मुझे सिर्फ बेटा चाहिए, लेकिन तुमने फिर भी एक बेटी को जन्म दिया, इसीलिए मैंने उसे उसी रात पहाड़ी के पास वाली नदी में फेंक दिया था। अब तक तो उसकी हड्डियां भी नहीं बची होगी और मुझे लगता है मैंने जो कुछ भी किया था सब कुछ सही किया था। अगर उस दिन मैं ये सब ना करता तो आज वो ना जाने क्या गुल खिलाती और मैं हमेशा उसे कर कर के खिलाता। मुझे बेटा चाहिए जो मुझे बैठे बिठाए करके खिलाए।
तुम क्यों नहीं समझती? बेटियां बोझ नहीं होती, वो हमेशा अपने माँ बाप की हर मुसीबत में खड़ी रहती हैं। बेटियां कभी बोझ नहीं होती, बेटियां तो बहुत अच्छी होती हैं। शेरनी ये सब कहते हुए और रोते हुए जंगल में निकल जाती है और sher भी जंगल में निक और sher भी जंगल में निकल जाता है और चलती चलती वो जंगल से बहुत दूर चला जाता है और एक भेड़ियों का झुंड उसे अचानक से घेर लेता है और उस पर हमला कर देता है। तभी गुनगुन शेरनी भी वहां से गुजर रही होती है और गुनगुन शेरनी जब उस sher को मुसीबत में देखती है तो वह जल्दी से आकर उन भेड़ियों पर हमला कर देती है और काली sher और गुनगुन शेरनी दोनों मिलकर उन्हें वहां से भगा देते हैं। काली sher जब गुनगुन शेरनी को देखता है तो दंग रह जाता है और गुनगुन शेरनी आगे निकल जाती है। ये ये तो वही है मेरी बेटी जिसे मैं उस दिन नदी में फेंक कर आ गया था, लेकिन ये यहाँ कैसे? मुझे लगा ये तो मर गई होगी, लेकिन आज इसने मेरी जान कैसे बचा ली? ये सोचते हुए काली sher गुफा में वापस आता है और उस रात काली sher एक मिनट के लिए भी आंखें बंद नहीं कर पाता है और पूरी रात अपनी बेटी के बारे में ही सोचता रहता है। मैंने कितना गलत किया अपनी बेटी के साथ, मुझे अपनी बेटी को वापस लाना होगा, मैं कैसे भी करके उसे ढूंढ कर रहूंगा। अब काली sher को एहसास हो गया था कि उसने अपनी बेटी के साथ गलत किया है और वह रात को ही अपनी बेटी को ढूंढने उसी जंगल की साइड निकल जाता है। सुबह की हल्की हल्की किरण जमीन पर पड़ती है और काली sher पहाड़ी की नदी से गुजर रहा होता है। तभी sher की नज़र शेरनी पर पड़ती है और वह उसे भालू के पास खड़ा हुआ देखता है। अरे ये तो मेरी बेटी है। अब काली sher जल्दी से दौड़कर उसके पास जाता है और जाकर उससे माफी मांगता है। मुझे माफ कर दो मेरी बेटी, मैं बहुत बुरा बाप हूँ और मेरे साथ चलो। भालू और शेरनी काली sher की बातें सुनकर हैरान होते हैं। ये आप क्या बोल रही हैं? शायद आपको कोई गलतफहमी हुई है, मेरे बाबा तो ये खड़े हैं। नहीं बेटा, मैंने तुम्हारे पैदा होते ही तुम्हें इस नदी में फेंक दिया था क्योंकि मुझे बेटा चाहिए था, लेकिन अब मुझे एहसास हो गया है कि बेटियां भी किसी से कम नहीं होती। भालू जब काली sher की बात सुनता है तो उसे यकीन हो जाता है, लेकिन शेरनी ये सब मानने से इनकार कर देती है। नहीं sher अंकल, आपको कोई गलत फहमी हुई है, मेरे बाबा तो ये हैं, मैं आपकी बेटी नहीं हूँ, आपकी बेटी कहीं और होगी।
अब भालू शेरनी को बताता है, नहीं गुनगुन बेटी, ये तुम्हारे असली बाबा है। मैं तो तुम्हें जिंदगी देने वाला हूँ, जन्म देने वाले तो यही है। बाबा आप ये क्या बोल रहे हैं, मेरी कुछ समझ नहीं आ रहा है। बेटी, जब ये तुम्हें इस नदी में फेंक कर चले गए थे तो मैंने ही तुम्हें यहाँ से बाहर निकाला था और तुम्हारी परवरिश की थी। जन्म देने वाले तुम्हें यही है, मैं तुम्हारा असली बाबा नहीं हूँ। ये सुनकर शेरनी की आंखों में आंसू आ जाते हैं और उसके पैरों तले जमीन खिसक जाती है। अब बाबा, बाबा, क्या मैं आपको बोझ लगती थी जो आपने मेरे साथ ये सब किया? लेकिन देखो मुझे कुदरत ने कितनी अच्छी जिंदगी दी। शायद तुम मुझे इतना प्यार भी ना कर पाते जितना प्यार मुझे मेरे बाबा ने दिया है। बेटा मुझे माफ कर दो और मेरे साथ चलो। तुम्हारी माँ तुम्हारे लिए बहुत परेशान है, वो हर रोज तुम्हारे वापस आने की राह देखती है। नहीं, मैं अपने बाबा को छोड़कर कहीं नहीं जाऊंगी, मैं आपके साथ नहीं जाऊंगी। मैं कब बोल रहा हूँ, तुम अपने बाबा को छोड़कर मेरे साथ चलो। हम इन्हें भी अपने साथ लेकर चलते हैं, लेकिन प्लीज मेरे साथ चलो और एक बार अपनी माँ से मिल लो, वो तुम्हारे लिए बहुत परेशान है। अब भालू उसे जाने का बोलता है और उसे समझाता है कि यही तुम्हारे बाबा है और तुम्हें अपनी माँ से मिलना चाहिए। और कुछ देर में वह तीनों शेरनी के पास वापस आती हैं। शेरनी जब उसे देखती है तो वह समझ जाती है कि ये उसकी बेटी है। तभी काली sher बोलता है, मैं तुम्हारी बेटी को वापस लेकर आ गया हूँ, आज से ये हमारे साथ ही रहेगी और तुम मुझे माफ कर दो। मैंने अपनी बेटी के साथ और तुम्हारे साथ बहुत अत्याचार किए हैं, प्लीज मुझे माफ कर दो। अब मुझे एहसास हो गया है कि बेटियां कभी बोझ नहीं होती है। शेरनी अपनी बेटी को देखकर बहुत खुश होती है और वह अपनी बेटी से खूब लाड प्यार करती है और अपनी बेटी के साथ खुशी-खुशी जंगल में रहने लगती है। और ये कहानी भी यहीं पर ख़त्म हो जाती है। इस कहानी से हमें सीख मिलती है कि बेटियां कभी बोझ नहीं होती, इसीलिए हमें कभी भी बेटियों पर अत्याचार नहीं करने चाहिए और बेटों के लालच में बेटियों का खून नहीं करना चाहिए। बेटियां तो नसीब वालों को मिलती है, ना कि हर किसी ऐरे गहरे को। तो गाइज आपको ये कहानी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और अगर ये कहानी पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लें। Thank you.